शराब दुकान में चाकू बाजी करने वाले मुख आरोपी को पुलिस ने ग्राफतार करते हुए जिल भेज दिया है घटना दमो जिले के पथरिया थाना शेतर में भीते दिनों हुई थी बताया जा रहा है कि पथरिया में संचाले देसी शराब दुकान में काम करने वाले दो करमेचारियों के पीच पुराने विवाद के चलते चाकू बाजी हो गई थी जिसमें टीकमगड प्रिजा निवासी वीरेंद्र लोधी पथरिया में शराब दुकान पर सफाई काम करता था जिसका ठेकी पर पपू प्रिजापती के साथ बिवाद हुआ जिस पर पपू ने जान से मारने के प्रियास में वीरेंद्र के सीने में चाकू से वार किया जहां चाकू उसके सीने मे ही फस गया था जिससे उसे जबल पो रेफर करना पड़ा था घटना के बाद से ही दौनों आरोपी फरार थे पतरिया पुलिस ने इस घटना की मुख आरोपी दमो निवासी गोलु यादव को 24 घंटे के अंदर गिरफतार कर न्यायले में पेश किया वहीं दूसरे आरोपी की तलाश जारी है मामले में थाना प्रभारी रजिनी शुकला ने बताया कि पुरानी रंजिश को लेकर घटना को अंजाम दिया गया दूसरे आरोपी की तलाश जारी है अरोपी की तलास जारी है उनले रखतार कर ने दूसरे आरोपी की तलास जारी है जाले पक्षों का पुरानी रंजिश के तारानी ने दुबार पथरिया से आफताब खान सागल टीव नी उजो अленयोको पालिका लेखते हैं एंट चाहिक चाहिक एंट्बाइड ओक म॰हिण इंट इंड हैं इंट करिकोणों अीजयो गेएं इंग पर meow ऑंत जो म grant गो Camus झाल झाल